Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे BEd 3RD SEMESTER according to Kanpur University. Kanpur University में जो आपका फर्स्ट PAPER है स्कूल मैनेजमेंट एंड लीडरशिप, इसके आज हमने कुछ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट QUESTIONS हैं जो अक्सर रिपीट होते रहते हैं उन QUESTIONS को हम लोग डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन आपका 2018-2023 में लगातार दो साल पूछा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हम लोग समझेंगे और बहुत आ, कम शब्दों में, आसान शब्दों में इसको समझते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा रहेगा शैक्षिक नेतृत्व में नैतिकता और शिष्टाचार। ये क्वेश्चन आपका 2023 में पूछा गया है, तो इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। एंड आगे जो क्वेश्चन हमको मिलेगा यह भी क्वेश्चन पिछली बार 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है। कक्षा कक्ष प्रबंधन कौशल के प्रमुख घटक कौन-कौन से होते हैं, इस क्वेश्चन को समझेंगे एंड उसके बाद आगे बढ़ेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमको मिलेगा, फिर 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है और ये समय सारणी का अर्थ पूछ रहा है, समय सारणी की परिभाषाएं पूछ रहा है। ओके, इसको समझेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन हमको मिलेगा मिड डे मील का, यानी कि मध्याह्न भोजन योजना वाला क्वेश्चन मिलेगा। यह भी 2023 का क्वेश्चन है और सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हम लोग समझते हुए चलेंगे। ओके, तो इस तरीके से आज की क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि यदि आप क्लास में लास्ट तक बने रहते हैं तो डेफिनेटली बहुत आपको हेल्प मिलने वाली है यहाँ से। चलिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने, नेतृत्व के विभिन्न सिद्धांतों का उल्लेख करते हुए नेता के सामान्य गुणों का वर्णन कीजिए। देखिए, नेतृत्व के कौन-कौन से सिद्धांत हैं और फिर नेता के क्या गुण होते हैं, एक नेता में क्या क्वालिटीज होनी चाहिए, वो आपको बताना है। हालांकि इसको हमने क्वेश्चन आंसर के माध्यम से और जो टॉपिक वाइज कंटेंट कराया है उसमें भी करवाया हुआ है। आज इसको हम ए, समझ लेते हैं। देखिएगा, नेतृत्व का विकास कैसे होता है, इस संबंध में अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग सिद्धांत रखे हैं और वर्तमान में नेतृत्व के विकास से संबंधित कुछ सिद्धांत देखने को मिलते हैं। नेतृत्व में ये होता है कि नंबर एक तो अयोग्यता में योग्यता का सिद्धांत, ये हमने आपको पहले भी समझाया है। अयोग्यता में योग्यता का सिद्धांत का मतलब ये होता है कि जैसे जो बालक पढ़ने में कमजोर है और वो स्पोर्ट में जाकर के अच्छा कर जाता है तो वहाँ पे वो कैप्टन बन जाता है। इसका उदाहरण हम लेते हैं सचिन तेंदुलकर से। सचिन तेंदुलकर क्रिकेट के भगवान कहे जाते हैं। पढ़ाई लिखाई में कहा जाता है कि वो शायद हाई स्कूल फेल है, ओके, तो वो पढ़ाई लिखाई में जीरो थे कह सकते हैं, और जो है कि क्रिकेट में आकर के, स्पोर्ट में आकर के वो भगवान कहलाए। तो ये जो है एक जगह वो क्या थी, उनकी अयोग्यता थी। पढ़ाई लिखाई में वो अयोग्य हैं, लेकिन स्पोर्ट के अगर क्षेत्र में बात की जाए तो वो योग्य हैं। इसी को अयोग्यता में योग्यता का सिद्धांत कहा गया है। इसमें व्यक्ति एक अच्छा बन सकता है, नेता बन सकता है।
इस सिद्धांत की व्याख्या हम मनोविज्ञान के क्षतिपूर्ति के सिद्धांत के आधार पर करते हैं कि मनुष्य जब किसी एक क्षेत्र में अयोग्यता रखता है तो वो अपनी इस अयोग्यता की क्षतिपूर्ति स्वरूप अन्य क्षेत्र में उत्कृष्ट काम करके पूरा कर लेता है। अगर वो किसी एक क्षेत्र में अयोग्य है तो दूसरे क्षेत्र में वो बेहतर करके और यहाँ पे जो उसकी क्षति हुई, यहाँ पे जो उसका नुकसान हुआ, उसकी भरपाई वो दूसरे क्षेत्र में जाकर के कर लेता है। जैसे सचिन तेंदुलकर का जो नुकसान पढ़ाई लिखाई में हुआ उसकी भरपाई उन्होंने क्रिकेट में आकर के कर ली। ओके, इस सिद्धांत के अकॉर्डिंग कुछ व्यक्तियों में कुछ कमियां होती हैं, फलतः वे अपनी कमियों की क्षतिपूर्ति के लिए अन्य क्षेत्रों में उत्तम कार्य करके नेता बन जाते हैं। ठीक है, दूसरे फील्ड में जाकर के वो उसके कैप्टन बन जाते हैं, नेता बन जाते हैं। उदाहरण के तौर पर अध्ययन में कमजोर छात्र अच्छा खिलाड़ी बनकर के टीम का नेता बन जाता है, तो यहाँ पे वो नेता बना। हालांकि क्लास में कभी वो मॉनिटर नहीं बन पाया, लेकिन यहाँ पे वो पूरी टीम का कैप्टन बन जाता है क्योंकि यहाँ पे वो योग्यता रखता है। अगला है संयोग का सिद्धांत। संयोग का मतलब ये होता है कभी कुछ ऐसा संयोग हुआ, अचानक से आपको नेता बना दिया गया। ओके, इसके लिए होता क्या है, इस सिद्धांत के अकॉर्डिंग कभी-कभी कोई व्यक्ति संयोग से ही नेता बन जाता है। हमारे साथ बहुत सारी घटनाएं ऐसी संयोग से हो जाती हैं। किसी व्यक्ति को नेता बनने का संयोग तभी मिलता है जब उसके लिए तीन परिस्थितियां एक साथ उत्पन्न हों। तीन परिस्थितियां एक साथ उत्पन्न होने का मतलब है, एक तो व्यक्ति की श्रेष्ठ व्यक्तिगत योग्यता, पहली उसके अंदर जो है कि योग्यता होनी चाहिए, किसी प्रकार के संकट या समस्या का पैदा होना। कोई ऐसा, ऐसी समस्या आई कि उसमें जो आपके ग्रुप में 20 लोग हैं और उसमें से कोई उस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाया, आपने वहाँ पे अपनी बुद्धिमानी दिखाई और उस संकट से, उस समस्या से सबको बचा करके निकाल लाए, तो वहाँ पे आपने लीडर का काम किया। किसी, अ, व्यक्ति को समस्या समाधान के लिए अपनी योग्यता प्रदर्शन का अवसर यहाँ पे आपको मिला और आपने जो है सबको बचाया, उस संकट से बचाया और आप योग्यता भी रखते हैं, तो ये, तो वहाँ पे आपको अब बाकी लोग जो है, जो 19 लोग बचे, वो कहते हैं कि यार ये तो बहुत अच्छा व्यक्ति है, आज, आज ये ना होता तो शायद हम सभी ना होते, संकट से बच ना पाते, इसको ये, ये हमारा लीडर बनने के लायक है, तो उसको नेता बना दिया जाता है। जिस तरीके से बहुत सारे ऐसे डिग्री कॉलेज होते हैं कि उनमें पहले, अ, जो है कि प्राचार्य जी के लिए, प्राचार्य के लिए, अ, अ, जो है कई इंटरव्यू लिए जाते हैं, उनको अच्छा प्राचार्य नहीं मिलता है। फिर कोई टीचर आता है जो सिर्फ एक सब्जेक्ट पढ़ाने के तौर पर आया है, टीचर के तौर पर, और फिर जब उसमें मैनेजमेंट ये देखता है कि इसके अंदर इसकी पर्सनैलिटी अच्छी है, इसकी क्वालिटीज़ अच्छी हैं और इसके ये योग्य भी है, तो फिर उसको प्राचार्य बना दिया जाता है। तो वहाँ पे वो नेता बन जाता है क्योंकि वो योग्यता रखता है। फिर अगला है विलक्षणता का सिद्धांत। कुछ विद्वानों का मानना है कि नेतृत्व व्यक्ति की विलक्षण प्रतिभाओं का परिणाम है। उसके अंदर कुछ ऐसी विलक्षण प्रतिभाएं होती हैं जिनकी वजह से उसे नेता बनाया जाता है। इसके अनुसार कुछ व्यक्तियों में कुछ विशिष्ट योग्यताएं और गुण होते हैं जो दूसरों में नहीं होते।
वे अपने विशिष्ट गुणों के कारण ही समूह के अन्य सदस्यों को अपना अनुयायी बनाकर उसका नेता बन जाते हैं। यानी कि उनके अंदर कुछ ऐसी विलक्षण प्रतिभा होती है कि ग्रुप के जितने लोग हैं वो उसको फॉलो करने लगते हैं, जैसा वो कह रहे हैं वैसा वो कर रहे हैं, ठीक है। और जो व्यक्ति है जो विलक्षण प्रतिभा रखता है वो बाकी दूसरे लोगों के विचारों को बदलने की शक्ति रखता है, ठीक है। तो जब वो लोग उसको फॉलो करना शुरू कर देते हैं तो वो स्वतः ही नेता बन जाता है। इसे गुण सिद्धांत भी कहा जाता है। फिर है संतुलन का सिद्धांत है। संतुलन का सिद्धांत कहता है, इस सिद्धांत के समर्थकों की ये मान्यता है कि नेतृत्व का विकास तभी होता है जब व्यक्ति, जब किसी व्यक्ति के समस्त या अधिकांश नेतृत्व गुणों का संतुलित विकास हो। नेता के लिए जो गुण चाहिए उसमें संतुलित तरीके से विकास होना चाहिए। यदि नेतृत्व गुणों का असंतुलित विकास होता है, अर्थात कोई एक दो गुण बहुत अधिक विकसित होते हैं और बाकी जो गुण हैं वो अपेक्षाकृत उतने विकसित नहीं हो पाते, तो उस व्यक्ति का जो नेतृत्व है वह संकट में पड़ जाता है। उदाहरण के तौर पर अगर कहें, अगर किसी नेता में शारीरिक शक्ति का बहुत अधिक विकास हो जाए तो वह भले बुरे की चिंता किए बिना, ठीक है, बिना किसी कारण के अलग-अलग काम कर बैठता है। जैसे आपका कोई नेता है, उसका शरीर बहुत अच्छा डेवलप हो गया है, हाइट खूब अच्छी हाइट है, एकदम तगड़ा मोटा है, तो और बाकी ग्रुप में अगर कोई कमजोर है तो उसको बिना मतलब वो चांटा जड़ देगा, या उसकी जरा सी बात उसने कुछ कही, कुछ इंटरफेयर किया तो उसको बिना मतलब चांटा जड़ देता है। तो ये क्या है, ये या उसके साथ साथ जिस तरीके से उसका शरीर का विकास हुआ तो बुद्धि का भी विकास होना चाहिए था, ठीक है, सोचने समझने की शक्ति का भी विकास होना चाहिए था, मेंटल डेवलपमेंट भी उसका होना चाहिए था फिजिकल के साथ साथ, ठीक है। मेंटल का अगर मेंटल डेवलपमेंट नहीं होगा तो वो चांटा जड़ देगा, क्योंकि उसके अंदर शारीरिक शक्ति बहुत है। लेकिन अगर फिजिकल के साथ साथ मेंटल भी डेवलपमेंट होता है, विचार शक्ति उसकी अगर बढ़ती है, तो वो वहां पे वो सोचेगा, विचारेगा, ठीक है, कि मैं नेता हूं, मैं किसी पर ऐसे हाथ नहीं उठा सकता, ये गलत बात है, है ना, तो फिर वो ऐसा नहीं करेगा। लेकिन यहाँ पे असं, यहाँ पे जब तक संतुलित विकास नहीं होगा तब तक एक नेता अच्छा काम नहीं कर सकता, ठीक है, उसका जो नेतृत्व है वो खतरे में पड़ जाएगा। समूह प्रक्रिया का सिद्धांत कहता है कि कुछ विद्वानों का विचार है कि नेतृत्व जो है वो समूह प्रक्रिया का परिणाम होता है। समूह के सदस्यों में परस्पर अंतःक्रियाएं, विचार विमर्श, परामर्श, एक दूसरे से सलाह मशवरा होता रहता है। इसी के बेस पे कोई व्यक्ति समस्त समूह में से नेता उभर करके आता है। जो व्यक्ति समूह की आवश्यकताओं और समस्याओं को तुष्टि प्रदान करता है। कोई व्यक्ति ग्रुप में जो बाकी ग्रुप मेंबर्स की आवश्यकताओं को पूरा करता है और जो समस्याएं हैं उनको सॉल्व करता है, तो फिर जो बाकी लोग हैं वो उसको अपना नेता मान लेते हैं। इसी को समूह प्रक्रिया का सिद्धांत कहा गया है, ठीक है। तो ये हमारे सिद्धांत हैं।
जो ये कह रहा है कि नेतृत्व के सिद्धांत, विभिन्न सिद्धांतों का उल्लेख कीजिए। तो हमने सिद्धांत को समझ लिया, जिसमें पहला सिद्धांत बताया गया है अयोग्यता में योग्यता का सिद्धांत है, जिसमें व्यक्ति अगर एक क्षेत्र में अयोग्य है तो दूसरे में उसकी क्षतिपूर्ति कर लेता है और योग्यता का प्रदर्शन करता है, नेता बन जाता है। संयोग का सिद्धांत अचानक से, उसके लिए तीन कंडीशन होनी चाहिए, अचानक से भी नेता बन सकता है, जिसके अंदर कुछ विलक्षण प्रतिभा है, दूसरे लोग उसको फॉलो करने लगते हैं और फिर वो नेता बन जाता है। संतुलन का सिद्धांत यानी कि जो नेता है उसके अंदर फिजिकल, मेंटल जो भी डेवलपमेंट है वो संतुलित तरीके से होना चाहिए। और समूह प्रक्रिया का सिद्धांत, जिसमें समूह पर आने वाली समस्याएं, आवश्यकताएं आप पूरी करते हैं तो फिर आप जो है नेता चुन लिए जाते हैं। ये हो गए सिद्धांत। अब पूछ रहा है गुण, एक नेता के सामान्य गुण कौन-कौन से होने चाहिए। भाई सिद्धांत तो हमने समझ लिए, अब गुण की बात करेंगे, क्या क्वालिटीज होनी चाहिए, एक प्रभावी नेता में कौन-कौन से गुण होने चाहिए। इस संबंध में विद्वानों ने अपने अलग-अलग संख्या बताई है। आलपोर्ट कहते हैं अठारह गुण होने चाहिए, बर्नार्ड कहते हैं नहीं अट्ठाईस गुण होने चाहिए। इसी प्रकार और भी अनेक विद्वानों ने अपनी अलग-अलग बात कही है। अब जैसे बात करें शारीरिक गुण की, तो जो एक प्रभावी नेता होता है उसमें कुछ शारीरिक गुणों का होना जरूरी है। वो देखने में भद्दा ना लगे, देखने में अच्छा लगे, सुंदर होना चाहिए, पर्सनैलिटी अच्छी होनी चाहिए, शरीर की अच्छी ऊंचाई हो, समूह के सदस्यों से बहुत अधिक कम या ज़्यादा ना हो, ऐसा ना हो बाकी, बाकी सारे लोग उसके सामने छोटे लगने लग जाएं, इतना वो उतना शरीर हाइट उसकी हो, इतना मोटा हो। वजन उसका संतुलित होना चाहिए, ना बहुत दुबला हो ना बहुत मोटा हो, ठीक, उसमें स्फूर्ति, उत्साह, जोश होना चाहिए, है ना, एक अलग प्रकार की शक्ति उसके अंदर होनी चाहिए। जिस नेता में स्फूर्ति, उत्साह और जोश नहीं होता है वो समूह का सही प्रकार से नेतृत्व नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। उसके खुद के अंदर अगर स्फूर्ति नहीं होगी, किसी काम को करने के प्रति उत्साहित नहीं होगा, तो बाकी लोग कैसे उत्साहित होंगे। तो ये उसके शारीरिक गुण होने चाहिए, देखने में ठीक लगे, है ना। बुद्धि की अगर बात करें तो नेता में उच्च बौद्धिक योग्यताएं होनी चाहिए। बुद्धि के आधार पर वो समूह की जो विभिन्न समस्याएं हैं उनको समाधान कर सकता है। समूह के लिए उद्देश्य और नीतियां निर्धारित कर सकता है। भाई वो नेता है, उसको उद्देश्य निर्धारित करने होंगे, नीतियां बनानी होंगी, तो इसके लिए बुद्धि चाहिए। उद्दीपकता की अगर बात करें तो नेता में स्फूर्ति, प्रसन्नता, स्पष्टता, तत्परता, समय की पाबंदी जैसे गुणों का होना नितांत अनिवार्य है। समय की पाबंदी होनी चाहिए, है ना, समय का, समय का पालन करने वाला हो। कोई भी समूह ऐसे व्यक्ति को नेता पद पर पसंद नहीं करता जो आलसी हो, ढीला ढाला हो, लापरवाह हो या फिर दुखी रहने वाला, हम हर समय रोता रहता हो, ठीक है। तो इस तरीके से ये सब चीज़ें उसके अंदर चाहिए। दूर की सोचने वाला हो, भविष्य की सोचने वाला हो, अपने ग्रुप को इस तरीके से मेंटेन करके रखे, ठीक है, उनके आचारों विचारों पर इस तरीके से प्रभाव डाले कि जो है वो सभी भविष्य की सोचें, दूर की सोचें, दूरदर्शिता वाला होना चाहिए।
उसका खुद का आत्मविश्वास, सेल्फ कॉन्फिडेंस अच्छा होना चाहिए, तभी वो दूसरे के कॉन्फिडेंस को भी जो है ऊपर उठा सकता है। यदि खुद के ऊपर विश्वास नहीं है, खुद सेल्फ कॉन्फिडेंस उसका अच्छा नहीं है, तो दूसरे का क्या ही वो करेगा। नेता में आत्मविश्वास होना चाहिए। जिस नेता में आत्मविश्वास होता है वो उचित निर्णय ले सकता है। आत्मविश्वास के अभाव में, आत्मविश्वास, सेल्फ कॉन्फिडेंस के बिना वो निर्णय लेने में संकोच करेगा, यार पता नहीं मेरे से होगा कि नहीं होगा, ये हम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, नहीं हम कर लेंगे, हमारे पास 20 लोग हैं, हम कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते, क्यों नहीं हो पाएगा। सेल्फ कॉन्फिडेंस उसका अच्छा होना चाहिए। जो नेता अपने आप पर विश्वास नहीं करता दूसरों पर क्या ही विश्वास करेगा और दूसरे भी उस पर क्या ही विश्वास करेंगे। संकल्प शक्ति होनी चाहिए उसके अंदर। प्रत्येक नेता के सामने कभी ना कभी कठिन समस्याएं आ ही जाती हैं, जिनके विषय में उसे कठोर निर्णय भी लेने होते हैं। नेता में जब तक मजबूत इच्छा शक्ति नहीं है तब तक वो इन गंभीर समस्याओं से लड़ भी नहीं सकता। कठोर समय भी, कठोर समय में भी साहस के साथ बिना विचलित हुए जो नेता काम करता है वही अपने फॉलोअर्स का आदर्श भी बनता है, उसके फॉलोअर्स उसको अपना आदर्श मानते हैं। नेता में आत्मसंयम, उत्तरदायित्व वहन करने की क्षमता, रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाने की क्षमता, संकल्प शक्ति, ये सभी चीज़ें होना परम आवश्यक है। उसके अंदर सामाजिकता हो, यानी कि समाज के साथ मिलकर चलने वाला हो, अपने ग्रुप के सदस्यों से मिलकर के चलने वाला होना चाहिए। ऐसा ना हो कि वो समाज से अलग थलग रहे। लोचशीलता उसके अंदर होनी चाहिए। देखिए, नेता में लोचशीलता हो, ऐसा वो ऐसा हो जो बदली हुई परिस्थितियों के साथ ही साथ अपने आप को बदल ले। बहुत सारी ऐसी कंडीशन आती हैं कि जब हमें उस कंडीशन के अकॉर्डिंग अपने आप को ढालना होता है, अगर उसके विपरीत जाएंगे तो हम टूट जाएंगे, तो हमें उसके अकॉर्डिंग उसके अनुकूल चलना है। नेता लकीर का फकीर बना रहता है। समय समय आने पर जिस तरीके की लकीर है उसी लकीर पर, लकीर पर वो फकीर चल पड़ता है। तो हमें इस तरीके का होना चाहिए, अपने आप में हम बदलाव करते रहें समय समय पर। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिया। हमने इसमें सिद्धांत समझ लिए और फिर एक नेता के अंदर कौन-कौन से गुण होने चाहिए उनको समझ लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, देखिएगा, शैक्षिक नेतृत्व में नैतिकता और शिष्टाचार का उल्लेख कीजिए। क्वेश्चन 2023 में पूछा गया है पिछली बार। शैक्षिक नेतृत्व में नैतिकता और शिष्टाचार का क्या काम है, किस तरीके से ये प्रभावी होता है, इसको समझते हैं। आपको बताते चलें कि हम पेड कंटेंट भी प्रोवाइड कराते हैं। यदि आपने अभी तक पेड कंटेंट नहीं लिया है तो अभी भी आपके पास पर्याप्त समय है, आप कंटेंट लेकर के अपनी कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं। कम शब्दों में कम समय में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो आप हमें 9628182649 इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं।
सर नोट्स में मिलेगा क्या क्या? नोट्स में आपको फुल टॉपिक वाइज कंटेंट मिल जाता है। क्या? फुल टॉपिक वाइज कंटेंट मिल जाता है आपको, क्वेश्चन आंसर मिल जाते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स मिल जाते हैं, सारी चीज़ें एक साथ मिल जाती हैं, ठीक है। और इसके बाद आपको बाहर से कुछ भी खरीदने की आवश्यकता नहीं रह जाती, इस, तो यहाँ से आप बेहतर कर सकते हैं। समझिए क्वेश्चन को। शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षक नेतृत्व में नैतिकता और शिष्टाचार की बात हो रही है। शिक्षा के क्षेत्र में नेता के व्यक्तित्व में नैतिकता और शिष्टाचार, क्या नैतिकता और शिष्टाचार? नैतिकता और शिष्टाचार के विषय पर अब तक बहुत कम ध्यान दिया जाता है। अभी हाल ही में जो शोधकर्ताओं के द्वारा नेतृत्व के लिए नैतिकता के महत्व को समझा गया कि जो नैतिकता है, जो मोरल्टी है, उसका क्या इंपॉर्टेंस है, और इस क्षेत्र में काम करना प्रारंभ किया जा रहा है, क्योंकि आज शिक्षा के क्षेत्र में एक नेता में शिष्टाचार, नैतिकता की भावना होना आवश्यक हो गया है। यदि नेता शिष्टाचार नहीं होगा, उसके अंदर शिष्टाचार नहीं होगा, वो शिष्ट नहीं होगा, आदर्श व्यवहार करने वाला नहीं होगा, ठीक है, अपने से बड़ों का सम्मान करने वाला नहीं होगा, और उसके अंदर मोरल्टी नहीं होगी, तो फिर वो नेता नहीं बन सकता है, या लोग फिर उसको, अगर वो बन भी जाता है तो लोग उसको फॉलो नहीं करेंगे। नेता की जिम्मेदारी बन जाती है कि वे विद्यार्थियों में शिष्टाचार का भाव रखें। यदि आप शिष्ट होंगे तो आपके पीछे चलने वाले भी शिष्ट होंगे, उन, वो उन्हें भी शिष्टाचार पता होगा। जैसे एक घर का मुखिया होता है, जिस तरीके का वो एटमॉस्फेयर चाहे उस तरीके का एटमॉस्फेयर अपने घर में वो क्रिएट कर सकता है। उसके लिए उसको खुद को उन जो है कि डिसिप्लिन से गुजरना होगा, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में सभी पाँच बजे उठने लग जाएं, तो जो घर का मुखिया है उसे पाँच बजे उठना होगा, तभी बाकी लोग उठेंगे, है ना। और बाकी जो भी डिसिप्लिन आप घर में चाहते हैं, अगर मुखिया उसको फॉलो करता है तभी सब लोग उसको फॉलो करेंगे। तो वही चीज़ है, और ये तभी संभव है जब नेता में खुद नैतिकता और शिष्टाचार का भाव हो, उनकी समस्याओं को सुनकर उसका हल निकाले। नेतृत्व में नैतिकता हमें अनेक स्थानों में देखने को मिलती है, कई जगह। जागृत नेता फॉलोअर्स की मनोवृत्तियों और व्यवहार को परिवर्तित करने की चेष्टा करता है। जो एक जागरूक नेता है वो अपने फॉलोअर्स की जो विचारधाराएं हैं, सोच समझ की शक्ति है, है ना, उनको व्यवहार, उसका जो व्यवहार है उसको परिवर्तित करने की कोशिश करता है और उनमें नैतिक मूल्य जागृत करता है। मान लीजिए आपके फॉलोअर हैं, उसमें कुछ ठीक हैं, कुछ नहीं ठीक हैं, आपको सबको एक समान लाना है तो आपको उनकी विचारधारा को बदलना होगा। नैतिक, देखिए, नेताओं द्वारा, नैतिक नेताओं द्वारा अपने शिष्टाचार का प्रयोग सामाजिक निर्माण और अन्य लोगों की भलाई के लिए किया जाता है। शिष्टाचार का प्रयोग कहाँ जा-, किया जाता है? समाज, सामाजिक निर्माण में, लोगों की देखभाल करने में, समाज के लोगों की देखभाल करने में। समाज के कई, समाज में कई तरीके के लोग होते हैं, अमीर, गरीब, है ना, लाचार, दुखी, बू-, बूढ़े, हर तरीके के लोग होते हैं। तो आप उस समाज की भलाई कर सकते हैं।
कभी-कभी नेता अपने पद का दुरुपयोग भी करता है कि हम नेता हैं, हमारे पास पद है, हम ये कर डालेंगे, ये हमारा काम अभी तुरंत होना चाहिए, बाकी चाहे कितने भी लंबी लाइन लगी हो, कोई ऑफिस में गए हमारा काम पहले होना चाहिए, हम नेता हैं। तो ये एक समस्या है। जैसे स्वयं को अधिक वेतन भी देने लगते हैं कि हम नेता हैं, हम अपने आप को खुद ने जो है बड़ा वेतन देंगे, हम बोनस अपने आप को देंगे, खर्चों को कम करने, पुराने कर्मचारियों की छटनी करना आदि विश्वास का विषय नेता की सत्यता और निष्ठा से जुड़ा हुआ होता है। क्योंकि किसी भी शैक्षिक संगठन में नैतिक मूल्यों का पालन अधिशासियों द्वारा स्थापित होता है, अतः ये आशा की जाती है कि वे स्वयं में उच्च नैतिक मूल्यों और शिष्टाचार के मानकों का पालन करें, तभी दूसरे लोग भी उनका पालन करेंगे। अगला क्वेश्चन तीन नंबर क्वेश्चन हमारा कहता है, कक्षा कक्ष प्रबंधन यानी क्लासरूम मैनेजमेंट कौशल के प्रमुख घटक कौन-कौन से होते हैं। क्वेश्चन 2023 का पूछा गया क्वेश्चन। आज हमने मोस्ट सभी क्वेश्चन 2023 के क्वेश्चन लिए हैं। आइए, कक्षा कक्ष प्रबंधन के घटक निम्नलिखित हैं। पहला नंबर एक तो जो क्लासरूम मैनेजमेंट स्किल है उसको, उसका मतलब यही है कि जो भी लर्निंग है उसको आप रोचक बनाइए। जब तक बालक को पढ़ने में मज़ा नहीं आएगा, आनंद नहीं आएगा, तब तक चाहे आप जितनी सरल भाषा में समझा दो, जितनी मेहनत से पढ़ा दो, आपका पढ़ाना व्यर्थ हो जाएगा, क्योंकि बालक की समझ में नहीं आया। तो उसके लिए आपको अपनी टीचिंग मेथड्स में बदलना होगा। उदाहरण का उदाहरण आप अल-, अलग तरीके के उदाहरण आपको देने होंगे जिससे बालक समझ पाए, उसके लिए सब्जेक्ट इंटरेस्टेड बन सके। छात्रों को उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए अभिप्रेरित करना, बच्चे को मोटिवेट करना, जैसे कि हम लोग वीडियोस देख करके मोटिवेट हो जाते हैं अपने आप के अंदर। अब पहले लगता है कि यार सब बर्बाद हो गया, हमसे कुछ नहीं हो पाएगा, हम नहीं कर सकते। फिर हम कोई मोटिवेशनल वीडियो देखते हैं, फिर हमारे अंदर एक आग उठ जाती है और हम सोचते हैं नहीं हम भी कर डालेंगे, जब वो कर डाला तो हम, हम भी कर सकते हैं। तो वही यहाँ पे अभिप्रेरित करना है, बच्चों को इंस्पायर करना है। छात्रों के समुचित विकास के लिए प्रयास करना, बच्चे का जो है कि शारीरिक विकास हो, मानसिक विकास हो, आध्यात्मिक विकास हो, है ना, हर तरीके का विकास बालक का होना चाहिए, सर्वांगीण जिसे कहते हैं। विद्यार्थी अध्यापक अंतःक्रिया को प्रोत्साहित करना, यानी छात्र और अध्यापक के बीच जो इंटरेक्शन है वह सुचारू रूप से संपन्न हो। अनुशासनहीनता पर नियंत्रण करना, ये क्लासरूम मैनेजमेंट स्किल के अंतर्गत आता है, यानी कि आपकी क्लास में अनुशासनहीनता नहीं होनी चाहिए। वांछित व्यवहार का पुनर्बलन करना, कक्षा प्रबंधन में छात्रों की सहभागिता स्वीकार करना, कक्षा प्रबंधन में अनुशासन को महत्व देना, सौंदर्य वातावरण का निर्माण करना और आपके जो भी निर्देश हैं उनमें क्लैरिफिकेशन होना चाहिए, स्पष्टता होनी चाहिए। ये हमारी स्किल्स हैं, ये कौशल हैं। किसके कौशल हैं? कक्षा कक्ष प्रबंधन के। ठीक है, बस इतना सा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, यह भी क्वेश्चन आपका 2023 का क्वेश्चन पूछा गया है। और विद्यालय समय सारणी क्या है? जो आपका समय सारणी का मतलब होता है, जो आपका टाइम टेबल होता है। ठीक है, टाइम टेबल क्या है? समय सारणी निर्माण करते समय किन किन सिद्धांतों को ध्यान में रखा जाना चाहिए? देखिए समय सारणी का अर्थ क्या है।
समय सारणी को स्कूल का स्पार्क प्लग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जो समय सारणी है, टाइम टेबल है, उसको स्पार्क प्लग कहा जाता है, जिससे स्कूल की समस्त गतिविधियां एक्टिवेट हो जाती हैं। किसी ने ठीक ही कहा है, समय सारणी शिक्षालय की दूसरी घड़ी है। जो टाइम टेबल है ये विद्यालय की दूसरी घड़ी बताई गई है, जिसके तहत सारे काम होते हैं। ये वो तालिका है जिससे स्कूल के सारे कार्यों का एक दृष्टि में पता चलता है कि किस क्लास में शर्मा जी कौन सा सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, वर्मा जी किस क्लास में हैं, अवस्थी जी किस क्लास में कौन सा सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं। हम सिर्फ बने हुए इस चार्ट पर फोकस डालते हैं और हमें सब पता लग जाता है किस क्लास में किसका पीरियड है, कौन हिंदी पढ़ा रहा है, कौन मैथ पढ़ा रहा है, कौन फिजिक्स पढ़ा रहा है, कौन केमिस्ट्री पढ़ा रहा है, कौन बायोलॉजी पढ़ा रहा है। ठीक है, इसके द्वारा हम जान लेते हैं कि स्कूल में कितने घंटे काम करना होता है, काम हो रहा है, किस समय किस कक्षा में कौन सा काम हो रहा है, कौन से शिक्षक कक्षा में होने चाहिए, अटेंडेंस में किसका समय कौन सा है, प्रातः असेंबली का समय क्या है, व्यायाम का समय क्या है, खेलों का छुट्टी कितने बजे होगी आदि का कौन सा समय है। अतः विद्यालय के दैनिक कार्यों को योजनाबद्ध रूप से संचालित करने की योजना बनाई जाती है। वही तो समय सारणी है भाई। विद्यालय में सुबह प्रेयर किस समय होगी, है ना, उसके बाद जो है फर्स्ट पीरियड कितने बजे से शुरू होगा और फिर हाफ टाइम कितने बजे होगा, गेम पीरियड कितने बजे होगा, छुट्टी कितने बजे होगी, कौन सा सब्जेक्ट कौन टीचर पढ़ाएगा, किस क्लास में पढ़ाएगा, ये सारी चीज़ें जो तैयार की जाती हैं, एक प्लान तैयार किया जाता है, वही टाइम टेबल है। टाइम टेबल की अलग अलग परिभाषाएं हैं। जैसा कि डॉक्टर एस एन मुखर्जी कहते हैं, समय सारणी वो आईना है, वो दर्पण है जिसमें विद्यालय का समस्त कार्यक्रम प्रतिबिंबित होता है, प्रतीत होता है। ओके, टंडन और त्रिपाठी के अकॉर्डिंग वह योजना अथवा तालिका जिसमें विद्यालय की दैनिक क्रियाओं, विषयों, कक्षाओं, कार्यक्रम को गति प्रदान की जाती है, वही क्या है, समय सारणी है। ये वो घड़ी है जो विद्यालय परिवार को छत क्षण प्रतिक्षण सजग रखती है, जिसके अकॉर्डिंग विद्यालय व्यवस्था सुचारू रूप से संचालित होती है। इसे समय विभाग चक्र, समय तालिका या फिर समय सारणी भी कहा गया है। समय सारणी को बनाते समय कुछ सिद्धांतों को ध्यान में रखना होता है, जैसे छात्र हित संबंधी सिद्धांत, यानी कि जो भी आप टाइम टेबल तैयार करें उसमें छात्रों का हित नजर आना चाहिए, छात्रों के पक्ष में बनना चाहिए। देखिए, विद्यालय की स्थापना का मूल उद्देश्य क्या होता है? छात्रों के व्यक्तित्व का विकास करना। अतः समय सारणी का निर्माण करते समय छात्रों के हितों का ध्यान रखना भी चाहिए। ओके, इस विषय में निम्न बातों को ध्यान, नंबर एक तो रुचि और योग्यता का ध्यान। आप जो भी टाइम टेबल बनाए, जो सब्जेक्ट जो है जो सब्जेक्ट आप जिस क्लास में जिस टीचर के द्वारा पढ़वाना चाहें उसमें ध्यान रखें बालक इसमें इंटरेस्ट लेगा नहीं लेगा, जो टीचर पढ़ाने जाएगा उसकी योग्यता क्या है। ओके, समय सारणी का निर्माण करते समय बालकों की रुचि और योग्यता को ध्यान में रखा जाए। बालकों को अपनी रुचि और योग्यता के अकॉर्डिंग ही सब्जेक्ट चुनने का अवसर प्राप्त हो। क्षमताओं का ध्यान, समय सारणी निर्माण में यथासंभव बालकों की शारीरिक और मानसिक क्षमता को भी आप ध्यान में रखेंगे। व्यापकता की अगर बात करें तो समय सारणी व्यापक होनी चाहिए, जिससे छात्रों को अपनी इच्छा और रुचि के अनुसार विषय चुनने में भी सहायता हो सके। घंटों के क्रम का ध्यान रखना है। समय सारणी का निर्माण करते समय इस बात का ध्यान रखा जाए कि प्रथम और अंतिम घंटों में कठिन और थकान वाले विषय न रखे जाएं। देखिए, प्रथम और अंतिम घंटों में जो कठिन सब्जेक्ट है या जो थकाने वाले हैं, अगर थकाने वाला सब्जेक्ट आप शुरुआत में ही रख देंगे तो बच्चा थक जाएगा। अगर जो कठिन सब्जेक्ट है पहले ही पीरियड में अगर आप कठिन सब्जेक्ट रख देंगे बच्चा थक जाएगा, बोर हो जाएगा, नेक्स्ट सब्जेक्ट में उसका मन नहीं लगेगा, क्योंकि प्रथम घंटे में बालक घर से चल करके आया है, इससे थकान का आना स्वाभाविक है। बच्चा बाहर प्रेयर करके आया है, है ना, वहाँ टीचर के लेक्चर सुन करके आया है, तो वहाँ भी वो खड़ा रहा, वहाँ भी वो थक गया है, तो शुरुआत में आप थोड़ा हल्का सब्जेक्ट दीजिए और वो कठिन विषय को ठीक से समझ नहीं पाएगा। अंतिम घंटे में दिन भर पढ़ करके बालक थक जाता है, तो लास्ट पीरियड में भी आप बालक को कठिन विषय नहीं देंगे। इन घंटों में सरल और रोचक विषय रखना अति उत्तम है। इसलिए अक्सर आपने देखा होगा जो फर्स्ट पीरियड है उसमें बालक को हिंदी सब्जेक्ट दिया जाता है, ठीक है, कि बालक पहले हिंदी पढ़ेगा और उसके बाद फिर जैसे मैथ्स वगैरह रख दी जाती हैं। कोशिश ये की जाती है जो कठिन सब्जेक्ट हैं वो हाफ टाइम से पहले ही ख़त्म किए जाएँ। आयु का ध्यान रखना होता है। अवधि का निर्धारण करते समय बालकों की आयु का अवश्य ध्यान रखा जाए। अवधि यानी कि कितने समय का पीरियड होगा। छोटे बच्चे 10 से 20 मिनट तक ही एकाग्रचित होकर अध्ययन करते हैं, अतः उनके लिए लंबे घटने घंटे रखना एक अमनोवैज्ञानिक हो जाएगा। आवश्यकता से अधिक लंबे घंटे रखना ठीक नहीं है। विषयों के क्रम का ध्यान, यानी कि क्रम का ध्यान ये है कि एक विषय कठिन रखो, फिर सरल, फिर कठिन, फिर सरल। थकावट का ध्यान रखना है, बच्चे थक ना जाएं। मौसम का ध्यान रखना है, यानी कि ग्रीष्म ग्रीष्म काल में शिक्षा का समय प्रातःकाल रखा जाए और शीतकाल में विद्यालय दस बजे से प्रारंभ होने चाहिए। पाठ्य सहगामी क्रियाओं का ध्यान, बालकों के चहुमुखी विकास के लिए विभिन्न पाठ्य सहगामी क्रियाओं को पर्याप्त समय मिलना चाहिए। छात्रों को समय सारणी द्वारा खेलकूद, व्यायाम, वाद विवाद इन सभी क्रियाओं में भाग लेने के पर्याप्त अवसर मिलने चाहिए। और उसके बाद फिर आता है दिवसों के क्रम का ध्यान, यानी कि दिवसों के क्रम का भी ध्यान रखना चाहिए। सप्ताह के छः दिनों में सोमवार और शनिवार ऐसे दिन हैं जिसमें छात्रों के मस्तिष्क में छुट्टी का ध्यान रहता है, अतः इन दिनों छात्रों को ऐसा कार्य नहीं दिया जाए जिसमें अधिक मेहनत उनको करनी पड़े। तो ये सब चीज़ें हैं जिन्हें जो है समय सारणी को निर्धारण करते समय ध्यान रखना चाहिए। अब अध्यापक के हित की बात करेंगे। अध्यापक के हित संबंधी क्या-क्या बातें हैं।
पहली बात तो समय सारणी का निर्माण करते समय इस बात का अवश्य ध्यान रखा जाए कि किसी अध्यापक को लगातार एक जैसा काम ना करना पड़े। अध्यापक को उनकी रुचि और योग्यता के आधार पर ही काम दिया जाए। ऐसा ना हो कि पूछा जाए, वर्मा जी क्या आप मैथ्स पढ़ा लेंगे? वर्मा जी कहते हैं नहीं, हमने पढ़ाई नहीं है कभी, तो बाकी अगर आप कहेंगे तो चल जाएगा। अरे चला लेना, कोई बात नहीं, अच्छा आठ की मैथ है, कौन सा कठिन है, अरे चला लेना। तो, तो ये बात ना हो कि यहाँ चलाने वाली बात हो जाए कि वर्मा जी मैथ्स यहाँ पे चला रहे हैं, ठीक है, पढ़ाए नहीं है, चला रहे हैं। या शर्मा जी कभी इंग्लिश पढ़ाए नहीं है लेकिन जो है छोटी क्लास में चला रहे हैं, ऐसा नहीं है। टीचर की योग्यता ध्यान रखनी होगी। अध्यापकों पर कार्यभार यथासंभव बराबर रहे, किसी पर ज़्यादा किसी पर कम ना हो। अध्यापकों की शारीरिक योग्यता, सीमाओं और मनोवृत्तियों को भी ध्यान में रखा जाएगा। किसी भी अध्यापक को शिक्षण के लगातार घंटे न दिया जाए, दो तीन पीरियड के बाद उसको एक पीरियड आराम दिया जाए। प्रत्येक अध्यापक को दो विषयों से अधिक विषय शिक्षण के लिए नहीं दिए जाने चाहिए। तो इस तरीके से ये अध्यापक के हित की बात हो गई, ये हम ध्यान रखेंगे जब हम टाइम टेबल बना रहे होंगे। ओके, तो ये क्वेश्चन हमारा यहाँ से कंप्लीट हुआ समय सारणी का। 2023 में पूछा गया क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बात करेंगे, ये शायद आपका लास्ट क्वेश्चन होगा। मध्याह्न भोजन की आवश्यकता बताइए और निष्पादन पर इसके प्रभाव का वर्णन कीजिए। देखिए मध्याह्न भोजन की आवश्यकता क्या है, क्वेश्चन जो आपका है वो 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है। सारे क्वेश्चन 2023 के क्वेश्चन हैं। मध्याह्न भोजन योजना, जिसको इंग्लिश में क्या कहा जाता है, मिड डे मील भी कहा जाता है, देश के 2408 ब्लॉकों में एक केंद्र के द्वारा प्रायोजित योजना के रूप में 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी को प्रारंभ की गई थी। पॉइंट टू बी नोटेड, 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को प्रारंभ की गई थी। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे तक ये योजना देश के सभी, क्या देश के सभी ब्लॉकों में आरंभ कर दी गई। वर्ष 2003 में इसका विस्तार नवाचारी शिक्षा के केंद्रों में पढ़ने वाले बच्चों तक कर दिया गया। और अक्टूबर 2007 में देश के शैक्षणिक रूप से पिछड़े तीन हज़ार सात सौ, तो वो सॉरी लिखा है three thousand four hundred seventy nine ब्लॉकों और कक्षा छः से आठ तक पढ़ने वाले बच्चों तक विस्तार किया गया। आठ नौ में इसका देश के सभी क्षेत्रों में उच्च प्राथमिक स्तर पर पढ़ने वाले बच्चों के लिए किया जा चुका है। दसवें राष्ट्रीय 2010 में राष्ट्रीय बाल श्रम परियोजना में विद्यालयों को भी प्रारंभिक स्तर पर मध्याह्न भोजन योजना के अंतर्गत इसको सम्मिलित किया गया है। मध्याह्न भोजन योजना की आवश्यकता और उद्देश्य की अगर बात करें तो इसका उद्देश्य क्या था? देखिए, भारत जैसे विशाल देश जहां विभिन्नताओं की बहुतायत है, हम सभी अलग-अलग जाति धर्म समूह के हैं, ठीक है, उसके बावजूद भी एकता में बंधे हुए हैं, तो विभिन्नताएं तो हैं ही। यहाँ गरीब अमीर मध्यम वर्ग के लोग रहते हैं, है ना, जहाँ अमीर लोग अपने बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए अच्छे विद्यालय में उनको एडमिशन करा लेते हैं, वहीं पर जो मध्यम वर्ग का व्यक्ति है वो भी इसी प्रयास से जूझता रहता है। लेकिन निम्न वर्ग के लोग जो है वो परिषदीय विद्यालय ही अंतिम एवं प्राथमिक विकल्प होता है। उनके लिए सिर्फ और सिर्फ जो है जो निम्न वर्ग के लोग हैं सरकारी स्कूल में ही पढ़ा सकते हैं, यही उनका पहला और आखिरी उद्देश्य है, ठीक है, विकल्प है। क्योंकि उसकी आर्थिक स्थिति इतनी मजबूत नहीं होती कि वो भी अमीरों के विद्यालयों में अपने बालकों को एडमिशन करा सकें। उसका शैक्षिक व्यय, शिक्षा पर खर्च होने वाला जो धन है उसका भार वहन कर नहीं, नहीं कर सकते निम्न वर्ग के लोग। उनके आर्थिक, सामाजिक, शैक्षिक स्तर अत्यंत निम्न होने की वजह से ना तो उनके रहन सहन और पोषण युक्त भोजन की व्यवस्था उनके परिजन कर पाते हैं और ना ही उनमें इस बात की इतनी समझ और जागरूक होती है कि ऐसा करना उनके बालकों के लिए अति आवश्यक है। उनके लिए पौष्टिक भोजन की व्यवस्था या पर्याप्त मात्रा में भोजन जो है माता-पिता बालकों को नहीं दे पाते हैं और बालकों को ये उस उम्र में ज़रूरी भी है। शासन स्तर पर विभिन्न माध्यमों से प्राप्त सूचनाओं और आंकड़ों के बेस पर केंद्र सरकार ने मध्याह्न भोजन योजना को लागू किए जाने का निर्णय इन्हीं निर्धन वर्ग के बालकों से उचित और पौष्टिक भोजन, पोषाहार उपलब्ध कराने के उद्देश्य से लिया था कि हम बालकों को पौष्टिक भोजन देंगे, पोषाहार उपलब्ध कराएंगे, बच्चा भरपेट भोजन करेगा, विद्यालय में आएगा, दिन भर शिक्षा ग्रहण करेगा। वरना क्या था कि बच्चे दोपहर में जब उन्हें मान लीजिए हाफ टाइम हुआ, भूख लगी तो वो घर जाते थे खाना खाने, और जब घर बच्चा जाता था खाना खाने तो वापस लौट करके नहीं आता था। पता लगे जो उसका बैग था वो उसका मित्र उठा करके लिए जा रहा है। इससे उसकी जो शिक्षा थी वह भी अवरुद्ध होती थी, है ना। इसके अतिरिक्त प्राथमिक विद्यालयों में छात्र उपस्थिति एक गंभीर समस्या बनी हुई थी, छात्र पढ़ने नहीं आते थे, जिसे सुधारने के उद्देश्य से भी सरकार ने इस योजना को लागू किया कि बालक ये सोच के विद्यालय आएगा कि एक तो हमें वहाँ शिक्षा मिलेगी, दूसरी बात हमें खाना भी मिलेगा और रोज़ बदल बदल कर खाना मिलेगा। पब्लिक स्कूलों की अपेक्षा परिषदीय विद्यालयों में प्रवेश की घटती संख्या को देखते हुए ये लागू की गई थी, ठीक है। और इसके बाद फिर है नेक्स्ट पॉइंट कहता है मध्याह्न भोजन योजना लागू किए जाने की आवश्यकता को निम्न बिंदुओं के आधार पर समझा जा सकता है। आवश्यकता ये थी कि विद्यालयों में बच्चों की भागीदारी बढ़े, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे विद्यालय में उपस्थित हों, एडमिशन लें। गरीब परिवारों के भोजन में सहयोग, जो गरीब परिवार अपने बच्चों को भोजन नहीं दे पा रहे हैं उनके बच्चे विद्यालय में आकर के भोजन करें। पोषण के लिए यानी कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण होता है, इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए निम्न वर्ग परिवारों में जहां शैक्षिक, सामाजिक, आर्थिक पिछड़ेपन के कारण पोषित आहार के प्रति उदासीनता रहती है, इसकी भरपाई के लिए सरकार ने इस योजना को आवश्यक माना, बच्चों को हम पोषण देंगे। शैक्षिक मूल्यों के लिए आवश्यक इस योजना को अगर सही ढंग से और नियोजित तरीके से लागू किया जाए तो छात्रों में कई अच्छी आदतों का निर्माण करके उनको क्या शैक्षिक मूल्यों के से अवगत कराया जा सकता है, जैसे सबके साथ मिलकर भोजन करना। भाई जब बच्चे, भाई एक विद्यालय में बच्चे अलग-अलग जाति धर्म समूह के होते हैं, ठीक है, एक साथ बैठकर खाना कर रहे हैं, खाना खा रहे हैं, क-, कोई ये नहीं कह रहा ये ऊंची जाति का है ये नीची जाति का है, हम इसके साथ नहीं बैठेंगे, नहीं, वहाँ पे सब एक साथ मिल करके खाना खा रहे हैं। इससे भ्रातृत्व भाईचारे की भावना बढ़ रही है। भोजन करने से पहले हाथ धुलें, खाना खाने के बाद हाथ धोया जाता है, अपने बर्तन उठा करके खुद रखना, पानी की बचत करनी चाहिए, ये सब चीज़ें। सामाजिक मूल्यों की शिक्षा देना, ठीक है, लैंगिक समानता को बढ़ावा देना, ये सभी उद्देश्य थे। और ये सभी आवश्यकताएं हैं। मनोवैज्ञानिक आवश्यकता, जैसे, अ, मनोवैज्ञानिक रूप से भी एमडीएम जो मिड डे मील योजना अति आवश्यक है। शारीरिक रूप से कमज़ोर होने पर बच्चे के मन में लगातार चिंता तनाव बना रहता है। इसका दुष्प्रभाव बालक के संज्ञानात्मक, भावात्मक, सामाजिक विकास पर पड़ता है। इस योजना के लागू होने से बालकों को पौष्टिक आहार उपलब्ध कराया जाता है जो उनके शरीर को पोषण देता है, मानसिक स्वास्थ्य को सही करता है, उनका अभिवृद्धि और विकास संतुलित तरीके से होता है। तो ये आवश्यकताएं थी जिसकी वजह से मिड डे मील लाया गया। तो प्यारे दोस्तों, क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंड अगर आपने अभी तक BEd 3RD SEMESTER Kanpur university के नोट्स नहीं लिए हैं तो उसके लिए आप हमें इस नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। और इसी तरीके से आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम प्रैक्टिस कराते रहेंगे। Thank you so much.